ही प्रेजेंटेशन दिखाना है तो इनविटेशन में गोल्डन क्वेश्चन पूछना है या नहीं? गोल्डन क्वेश्चन इनवाइट करते समय नहीं पूछना, गोल्डन क्वेश्चन प्रेजेंटेशन से पहले पूछना है। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, गोल्डन क्वेश्चन इनवाइट करते समय नहीं पूछना, प्रेजेंटेशन से पहले पूछना है। सर मेरा सेकंड क्वेश्चन है कि हम लोग जो लोगों को बताना बताता हूं कि मैं काउंसलिंग करता हूं, लोगों की जॉब करने वाली और हाउस वाइफ स्टूडेंट लोगों की काउंसलिंग करता हूं, तो लोग बोलते हैं कि तुम्हारी इनकम कैसे आती है, कैसे कमाते हो? तो आप बोलो ना कि मुझे काउंसलिंग करने पे मेरी कंपनी इंसेंटिव देती है, राइट? मेरी कंपनी काउंसलिंग करने पे इंसेंटिव देती है, आपको इतना टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। ओके सो दोस्तों प्रॉब्लम पता है क्या है, जब भी कोई भी व्यक्ति हमसे हमारी इनकम के बारे में पूछता है ना, तो हम घबरा जाते हैं। अभी अभी मैं जब वेबिनार क्लोज कर रहा था ना ब्लू ओशन प्रोस्पेक्टिंग का, तो वहां पर कोई व्यक्ति था, पता नहीं मुझे नाम नहीं ध्यान आ रहा, उस व्यक्ति ने कम से कम पचास बार लिख दिया, वो स्माइली बनाकर, हे हे ललित सर ने छह लाख रुपए कमा लिए, ललित सर ने छह लाख रुपए कमा लिए, ऐसे कुछ लिख रहा था वो व्यक्ति बार बार। पहले तो मैंने इग्नोर किया, मैंने कहा यार क्या जवाब दूं, कोई बात नहीं। फिर मुझे लगा यार नहीं, उसने इतनी बार लिख दिया, मुझे जवाब देना चाहिए। फिर मैंने उनसे पता है क्या जवाब दिया उनको, ये अभी पंद्रह बीस मिनट पहले की बात है, आधे घंटे पहले की, ब्लू ओशन प्रोस्पेक्टिंग में मैंने उनको ये जवाब दिया, भाई साहब आप बार बार लिख रहे हैं कि मैंने छह लाख कमा लिया, ये सुनकर कि मैंने छह लाख कमा लिया आपको खुशी हो रही है या दुख हो रहा है? <laughs> अब वो ये कैसे बोल सकता था कि मुझे दुख हो रहा है? तो उस व्यक्ति को ये लिखना पड़ा मुझे खुशी हो रही है। फिर मैंने ये बोला कि दोस्तों आपको खुशी होनी चाहिए, क्योंकि अगर मैं छह लाख रुपए कमाता हूं तभी तो मैं आपको छह लाख कमाना सिखा सकता हूं। अगर मैं एक करोड़ कमाऊंगा तभी तो मैं आपको एक करोड़ रुपए कमाना सिखाऊंगा। जो काम मैंने खुद ही नहीं किया मैं आपको कैसे सिखाऊंगा? So you should feel proud of it कि आप जिस एकेडमी में हैं उस एकेडमी के जो कोच हैं वो इतना कमाते हैं। तो सबने लिखा यस यस यस। जो लोग अभी उस सेशन से आए हैं वो जानते हैं कि मैंने कैसे क्लोजिंग की। सो, कभी भी कोई आपसे आपकी इनकम के बारे में पूछे, गर्व से बात करो, गर्व से, ओके, गर्व से बात करो। Manav, how to handle the women who asked my husband not agree. जी देखिए, औरतें बोलेंगी कि आ, हमारे हस्बैंड एग्री नहीं करते, हमारे हस्बैंड ने एग्री नहीं किया, राइट, ऐसा बोलेंगी लेडीज, कुछ औरतें ऐसा बोलेंगी। तो आपको पता है क्या जवाब देना है? पहली चीज तो ज्यादातर केसेस में आप ये समझ लीजिए कि हस्बैंड वाइफ की बात नहीं सुनते और वाइफ हस्बैंड की बात नहीं सुनती, ये कड़वा सच है।
मैंने अक्सर देखा है कि जो वाइफ ये बोलती है कि मैं हस्बैंड से पूछ के बताऊंगी, वो कभी ज्वाइन नहीं करती। तो जब आप वाइफ किसी एक लेडी का, किसी एक लेडी का अगर आप फॉलो अप कर रहे हैं, क्लोजिंग कर रहे हैं, तो आपने उस लेडी को ये बोलना है कि देखिए ये काम जो मैंने आपको बताया ये डिसीजन मेकर्स ही कर सकते हैं। तो अगर आप में इतनी लीडरशिप है, अगर आप में इतनी लीडरशिप है कि आप अपना डिसीजन खुद ले सकें, और ये तो छोटा सा डिसीजन है, दिन में एक से दो घंटे आपने काम करना है हमारे साथ, अगर तो आप अपना ये डिसीजन ले सकते हैं तभी आप कर पाएंगे। अच्छा आप ये बताइए, प्लान शो जो पूरा प्रेजेंटेशन है आपने देखा है या आपके हस्बैंड ने देखा है? उनसे सवाल पूछिए, वो कहेंगे जी मैंने देखा है। तो बोलिए फिर आपका हस्बैंड कैसे आपको परमिशन दे देंगे जब उन्हें पता ही नहीं है? दो चीजें हैं, या तो आप अपना डिसीजन खुद लें या फिर अपने हस्बैंड को हमसे मिलवाएं। तो आप कोशिश करिए कि ऑन द स्पॉट क्लोजिंग करिए। दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, अब वो जमाना गया, पूछेंगे, सोचेंगे, देखेंगे, बताएंगे, भैया इतना टाइम नहीं है। डिसीजन लेना तो अभी लो, नहीं तो thank you very much. On the spot closing, आप में से जितने लोग ऑन द स्पॉट क्लोजिंग करेंगे आपकी सेल बढ़ जाएगी। और अगर आप टाल देंगे, सोचते हैं, देखते हैं, उन्हें क्लियरली बोल दो कि देखिए मैडम, आप कह रहे हैं कि मैं हस्बैंड से पूछ के बताऊंगी, मैंने अभी तक, ये मेरी लिस्ट है, पिचहत्तर से ज्यादा ऐसी हाउसवाइफ को मैं जानता हूं जिन्होंने ये बोला था कि मैं हस्बैंड से पूछ के बताऊंगी, आज तक बता नहीं पाई हूं। क्यों नहीं बता पाई? क्योंकि कोई भी हस्बैंड अपनी पत्नी की सुनता ही नहीं है। और आप बताएं, जिस तरीके से मैंने आपको प्रेजेंटेशन दी, क्या आप अपने हस्बैंड को इसी तरीके से प्रेजेंटेशन दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। मुझे सीखने में छह महीने लगे। और आप पहली बार सुनकर कैसे प्रेजेंटेशन दे पाएंगे? आप प्रेजेंटेशन नहीं दे पाएंगे और आपके हस्बैंड मना कर देंगे। अच्छा आप ये बताएं कि जब आप शॉपिंग करने जाते हैं, क्या आप मॉल में खड़े होकर अपने हस्बैंड से फोन करके बार-बार पूछते हैं मैं ये खरीद लूं, मैं ये खरीद लूं, मैं ये खरीद लूं? नहीं पूछते ना। तो यहां पर भी तो आप प्रोडक्ट ही ले रहे हैं, इसमें इतना घबराने वाली कौन सी बात है? आप कोई नौकरी तो कर नहीं रहे हैं कि रोज सुबह आपको छह बजे तैयार होकर घर से निकलना है। आप अपने फ्री टाइम में इस काम को कर रहे हैं। तो अगर आप अपने परिवार की हेल्थ अच्छी कर रहे हैं, मान लेते हैं आपकी कंपनी के हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स हैं, अगर आप अपनी कंप-, अपने परिवार के हेल्थ अच्छे कर रहे हैं तो उसमें आपके हस्बैंड को क्या दिक्कत हो सकती है, राइट? मोहित चावला लिख रहे हैं, मैंने आपकी टेक्निक से पहले ही प्लान में ज्वाइनिंग निकाली। Wonderful Mohit, congratulations, congratulations. So आपको मानव समझ में आया?